क्या आप लोग को पता है कि जो ये Disc brake होता है गाड़ी में वो क्यों होता है? उनमें जो छेद होते हैं, छेद छोटी छोटी आप छेद देखे होंगे उनमें, जो कि करीबी से आप देख सकते हैं वीडियो में, जो ये छेद होते हैं ये क्यों होते हैं? आप सोचेंगे कि इसका काम होता है कि जो गाड़ी का मतलब स्पीड को रोकने के लिए, तो ये सब बिल्कुल नहीं होता है। ये छेद ब्रेक को रोकने के लिए, गाड़ी को स्पीड को रोकने के लिए नहीं है, ये छेद का कुछ काम अलग है। तो चलिए वीडियो में बने रहे, हम बताएंगे कि ये छेद का काम क्या है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद। तो डायरेक्टली मैं पॉइंट में बात करना चाहता हूं कि जो ये छेद होता है तो आखिर क्यों होता है। तो पहले का जितना भी Disc brake आता था वो काफ़ी मोटा प्लेट रहता था, उसमें काफ़ी मोटा रहता था, मतलब अधिक मोटा रहता था, और जो उसका छेद होता था वो काफ़ी छोटा छोटा होता था। लेकिन ये छेद होता था क्यों? लेकिन उससे भी हम लोग पहले अगर देखेंगे तो छेद नहीं होता था, बिल्कुल ये मोटी परत था और इसमें छेद नहीं होता था। लेकिन Disc brake में छेद का काम नहीं होता है, गाड़ी को रोकने के लिए छेद का काम नहीं होता है। ये छेद होता पहले का जितना ब्रेक था Disc brake वो सब में छेद नहीं था, बिल्कुल नहीं था। लेकिन बाद में इसको कुछ रिसर्च करने के बाद बनाया गया। लेकिन आप बोलोगे कि पहले इसका जो छेद का काम क्या होता है, तो चलिए मैं फटाफट से बताता हूँ कि उस छेद का काम क्या होता है। जैसे पहले एक भी छेद नहीं था, तो गाड़ी में जब ब्रेक लगाता था तो वो जो प्लेट था वो काफ़ी गर्म हो जाता था, जिस वजह से कि गर्म होने के कारण जल्दी ठंडा नहीं होता था। जो गर्म हीट हो जाता था वो बाद में मतलब वो पिघल जाता था या फिर ज़्यादा मतलब डायमीटर चेंज हो जाता था, मतलब टेढ़ा हो जाता था। इस कारण से उसमें छोटी छोटी छेद का उपाय किया जिससे कि वो प्लेट जल्दी ब्रेक लगाने के बाद वो जल्दी ठंड हो सके, मतलब अधिक गर्म हो जाता था वो ठंडा हो सके, इस कारण से उसमें करने लगा। लेकिन बाद में पता चला कि उससे भी थोड़ा मतलब क्या होता था, जो हीट होता है वो जल्दी ठंडा नहीं होता था। तो इस कारण से वहाँ पर कुछ तकनीकी रिसर्च करने के बाद वहाँ पर बड़े बड़े छेद करने लगे, जिसके कारण कि वो होता है ना कि गर्म उसके बाद आसानी से ठंडा हो जाता है और ठंडा हो जाता है और पिघलता भी नहीं है, इसलिए उसको पतली कर दिया गया। पहले मोटा उस प्लेट होता था, बाद में उसको पतली कर दिया गया। और इसी कारण है कि जो Disc brake में वो छेद होता है उसका काम ब्रेक को दबाने से रोकने का काम नहीं है, उसका है जो प्लेट को ठंडा करने का काम रहता है। इसी कारण से उस Disc brake में छोटी छोटी छेद रहती है। लेकिन आप लोग को यह बात पता नहीं होगा। I hope कि आपको वीडियो ये समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया होगा तो फटाफट से लाइक कर दे, और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दे और एक कमेंट कर दे कि ये बात कैसी लगी आपको। और मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलते हैं ऐसे वीडियो में। Thanks for watching.